हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल LAW GYAN में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने आईपीसी सीरीज़ की फर्दर वीडियो लेकर आई हूँ। इससे पहले का पार्ट आपके अपने चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ जाकर इसको देख सकते हैं और हमारे साथ प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें, जिसका जवाब हम एज सून एज पॉसिबल आपको देने की कोशिश करेंगे। And also don't forget to subscribe our channel and press the bell icon so that आपको रेगुलरली नोटिफिकेशन आती रहे। So without wasting a single second, let's start with the IPC further provisions. आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स। चैप्टर फाइव तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। चैप्टर सिक्स हमारा बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये डीजेएस, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान कोई भी स्टेट हो, डीजेएस, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान कोई भी स्टेट हो, हर स्टेट का फेवरेट एरिया है प्री के लिए। स्पेसिफिकली प्री में तो एग्ज़ाम में यहाँ एक ना दो क्वेश्चन इस एरिया से ज़रूर आपके आएंगे, तो इसको इम्पॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। प्रोविज़न कहाँ से है? 121 से लेके 130 तक, इसको मार्क कर लीजिएगा। चलो विदाउट वेस्टिंग सेकेंड अब प्रोविजंस पढ़ते हैं। वेजिंग और अटेम्प्टिंग टू वेज वॉर और abetting wage waging of a war against the government of India. अगर भैया गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई वॉर करते हैं या अटेम्प्ट भी करते हैं या अबेटमेंट करते हैं तो आपको with death, imprisonment for a life और shall also be a liable to fine. देश के खिलाफ अगर आप कुछ भी कार्रवाई करते हैं जो वॉर की शेप में हो, फॉर एग्जांपल इंडिया पाकिस्तान के साथ अगर आपके इंडिया के और पाकिस्तान के रिलेशन ख़राब चल रहे हैं, अगर कल को आप इंडिया के सिटीज़न होते हुए पाकिस्तान की हेल्प करते हैं इंडिया के ऊपर वॉर करने में या कुछ भी ऐसा टाइप का करने की कोशिश करते हैं या अबेट करते हैं, तो आपको फांसी की सज़ा, imprisonment for a life and shall also be liable to be fine. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर स्टेट में पूछा ही जाता है, इसको मार्क कर लीजिएगा। इसकी पनिशमेंट जो है हमारा की एरिया होगा। अब आते हैं इसके हमारे नेक्स्ट प्रोविज़न पे। प्रोविज़न नंबर 121 ए, अमेंडमेंट से कौन सी से आया था पहले इसको मार्क करिएगा। अमेंडमेंट आया था ये 1870 से। 121 A, conspiracy to commit offence punishable by section 121, षड्यंत्र। अगर देश के खिलाफ कोई भी षड्यंत्र करते हैं आप, जो ऑफेंसेस हमने 121 में डील किए थे, waging war, attempting to war या अबेटमेंट के लिए, तो आपको 10 साल तक की भाई साहब जेल की हवा खानी पड़ सकती है। ये कौन से प्रोविज़न में डिफाइन है? ये conspiracy to commit offences punishable by section 121, ये कौन सा प्रोविज़न है हमारा? 121 ए। 121 में हमने खाली ये पढ़ा था कि अगर आप इनमें इंडल्ज होते हैं तो कितनी पनिशमेंट मिलेगी। 121 में अगर आप कॉन्स्पिरेसी में इंडल्ज होते हैं तो आपको कितनी पनिशमेंट मिलेगी। चलिए प्रोविज़न पढ़ते हैं। Whoever with or without India conspires to commit any of, of the offences punishable by the section 121 for the conspires to overrun by the means of criminal force or the show of criminal force the central government or the state government shall be punished with the imprisonment for a life or with the imprisonment of either description which may extend to 10 years. Life imprisonment या 10 साल तक की सज़ा आपको विद फाइन। की एरिया क्या होगा हमारा? पनिशमेंट। इस चैप्टर में आपको प्रोविज़न का नाम प्लस आपको क्या याद रखना है, पनिशमेंट, क्या पनिशमेंट है, कौन से ऑफेंस में है। ये क्वेश्चन हमारा पनिशमेंट और प्रोविज़न से रिलेटेड इस चैप्टर से पूछा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट प्रोविज़न पे आते हैं। Collecting arm etcetera with the intention of waging war against the government of India. Whoever collects men, arms or ammunition or otherwise prepare to wage war with the intention of either waging or being prepared to wage war against the government of India shall be punished with the imprisonment for a life or imprisonment of either description for a term which may not exceed for a term not exceeding 10 years. इसको मार्क कर लीजिएगा। अगर आप कोई आर्म्स वगैरह कलेक्शन करते हैं या कोई भी मेंस का या एम्यूनेशन का, मैन, आर्म और एम्यूनेशन और अदरवाइज किसी भी तरीके से प्रिपरेशन करते हैं बेसिकली वॉर के लिए इंडिया के खिलाफ, कहाँ पर? इंडिया के खिलाफ, तो आपको लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिल सकती है या 10 साल तक की सज़ा या दोनों विद फाइन और विदाउट फाइन आपके shall also be liable to be fine. Again मैं ये कह रही हूँ कि हमारा पनिशमेंट का एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंटली एग्जाम्पल न्यूज़ में आया था, पंजाब के ऑफिसर थे, वो इंडल्ज थे किसमें, कलेक्शन ऑफ आर्म्स एक्सेट्रा में, तो उनको क्या लाइबल हुआ, उनको 10 साल तक की सज़ा मिली थी। रिसेंट एग्जाम्पल था, पुलिस ऑफिसर्स थे वो। अब बात करते हैं concealing with the intent to facilitate design to wage war. Whoever by any act or by any legal omission conceals the existence of a design to wage war against the government of India, intending by such concealment to facilitate or a knowledge it is to be likely that such concealment will facilitate the waging of such war, shall be punished with the imprisonment of either description for a term which may extend to 10 years and shall also be liable to fine. भैया कंसीलिंग का मतलब क्या होता है? कंसीलिंग का मतलब होता है छुपाना। With the intent to facilitate design to wage war, अगर आप किसी चीज़ को छुपाते हैं, कंसील करते हैं कि उसका बेसिकली क्या है डिज़ाइन वॉर के लिए। अभी जैसे कभी भी टेररिस्ट अटैक होता है जम्मू कश्मीर में हो या कुछ भी हो, हो और आपको अगर उसके बारे में पता लग जाता है कि भैया फलानी जगह पे टेररिस्ट अटैक हुआ था या दिल्ली में अभी रिसेंट में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, उसके बारे में आपको कहीं से इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि पहले से आपको पता था कि यहाँ दिल्ली में इस दिन को बॉम्ब ब्लास्ट होगा। अगर आप उसकी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट को नहीं देते हैं या पुलिस ऑफिसर्स को नहीं देते हैं और आपका मकसद क्या था वॉर के लिए या कोई भी ऐसा इलीगल पीस करवाना, तो आपको पनिशमेंट कितनी मिल सकती है? Shall which may extend to ten years and also liable to be fine. यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जहाँ एंड they रखा है वहाँ पर पनिशमेंट प्लस फाइन है हमारा, और अगर और होता तो पनिशमेंट के साथ फाइन हो ये ज़रूरी नहीं है। पनिशमेंट और मतलब फाइन ज़रूरी नहीं है, वो डिस्क्रिप्शन है। एंड और जहाँ एंड है वहाँ फाइन इंक्लूड किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। यहाँ से हमारा एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन पुट ऑन कर देता है एंड और और में यहाँ एंड they रखा आपको एग्जामिन में क्या दे देगा और। अगर और आता है तो आपका राइट ऑप्शन ये नहीं होगा, राइट ऑप्शन क्या होगा, ten years and shall also be liable to be fine. यहाँ से कंफ्यूज मत होइएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रोविजन की, 124। Assaulting president, governor etcetera with the intent to compel or restrain the exercise of any lawful powers. भैया अगर आप गवर्नर साहब के या प्रेसिडेंट को असल्ट करते हैं या उनको अपनी ड्यूटीज़ को एग्जीक्यूट करने में कोई रिस्ट्रेन डालते हैं तो आपको सात साल तक की सज़ा हो सकती है और फाइन मिल सकता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आपको किसको, प्रेसिडेंट को या गवर्नर के खिलाफ कोई भी असॉल्टिंग स्टेटमेंट नहीं दे सकते। प्रेसिडेंट और हमारे हेड ऑफ the nation हैं, उनकी रिस्पेक्ट कोई भी न्यूज़ चैनल या कोई भी बंदा अगर ऐसी कोई भी मीडिया, जैसे इंडिया में राइट टू फ्रीडम है, लेकिन अगर मीडिया ट्रायल मीडिया में होता है और वो भी अगर कुछ असॉल्टिंग स्टेटमेंट गवर्नर या प्रेसिडेंट के खिलाफ दे देते हैं तो उनके अगेंस्ट भी सात साल तक की कार्रवाई हो सकती है। प्रेसिडेंट को एक माननीय, एक ऑनरेबल प्राणी माना जाता है, ऑनरेबल है, हमारे देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारा प्राइड है वो बेसिकली, और उनके अगेंस्ट या गवर्नर साहब के अगेंस्ट आप कोई भी स्टेटमेंट देते हैं तो आपको असॉल्ट किया जा सक असॉल्टिंग स्टेटमेंट अगर देते हैं तो आपको सात साल तक की जेल की हवा खानी पड़ सकती है। Whoever with the intention of inducing or compelling the President of India or the Governor of any state to exercise or refrain from exercising in any manner any of the lawful powers of such president भैया अगर आप प्रेसिडेंट को उनकी ड्यूटीज़ एग्जीक्यूट कराने में भी अगर रुकावट डालते हैं या गवर्नर की ड्यूटीज़ को एग्जीक्यूट करने में रुकावट डालते हैं तो आपको सात साल की सज़ा खा आ, मिल जाएगी आराम से। कोर्ट क्या ऑर्डर करेगा कि सात साल की जेल आपको मिल जाए। इसमें जो हमारा की एरिया वो होगा वो होगा पनिशमेंट सात साल and shall also be liable to be fine, मतलब पनिशमेंट प्लस फाइन, फाइन कितना भी हो सकता है, ये डिस्क्रिप्शन होगी कोर्ट की, subject to the limitation of pecuniary jurisdiction. Sedition भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। रिसेंट ये किसान आंदोलन में भी आपने देखा होगा कि सेडिशन से रिलेटेड केस हमारे फाइल हुए हैं किसानों के खिलाफ। Whoever by words either spoken or written or by signs or by the visible representation or otherwise brings or attempts to bring into hatred or contempt or excites or attempts to excite disaffection towards the government. कहाँ पर? Towards the government, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। Established by law in India shall be punished with the imprisonment for a life to which may be added or imprisonment which may be extended to 3 years to which fine may be added or with fine. इसमें ये ध्यान रखिएगा जो रिसेंट में कि, किसान आंदोलन हुआ है इसमें 124 ए सेडिशन से रिलेटेड बहुत सारे केस लॉज फाइल हुए हैं, क्योंकि किसानों ने क्या किया, अपनी भा, भाषणों से उकसाया या कैसे भी प्रोवोकेट किया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के खिलाफ हेट्रेड फैलाने की कोशिश की। तो इस ऐसी अगर स्टेटमेंट कोई देता है या ऐसा कुछ करने की कोशिश भी करता है तो उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट या तीन साल तक की सज़ा जिसमें फ़ाइन ऐड किया जा सकता है या विद फाइन हो जाए, ये उनकी कोर्ट की डिस्क्रिप्शन होती है। लेकिन सेडिशन का जो है इसको बहुत याद रखिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हमारी जनरल लाइफ में काम आता है। बीइंग अ जुडिशियल एस्पिरेंट तो हमें ज़रूरी है कि इसकी नॉलेज हो, अदरवाइज अ सिंपल सिटीजन, एक नॉर्मल सिविलियन होते हुए भी हमें सेडिशन की नॉलेज होनी ज़रूरी है। कुछ ऐसे लॉज होते हैं जिनको हमें as a well as judicial aspirant तो नॉलेज हो ही हो, लॉ स्टूडेंट के लिए नॉलेज हो ही हो, लेकिन सिविलियन के तौर पे भी हमें नॉलेज होना ज़रूरी है। इसमें एक्सप्लेनेशन नंबर वन पढ़ते हैं। The expression disaffection includes the disloyalty and all the feelings of enmity. अगर कोई भी डिसलॉयलिटी की फीलिंग है या एनमिटी, क्या करते हैं ये पॉलिटिशियन हमारे उकसाने के लिए या नए नए नेता बनने के लिए हेट्रेड फैला देते हैं। गुजरात में हुआ था, ठीक है, अभी किसान आंदोलन में तो कईयों के खिलाफ इसमें किसान आंदोलन में सेडिशन के तहत केस फाइल हुआ है उनके खिलाफ। अभी नेक्स्ट प्रोविजंस पे आते हैं।
Waging war against any Asiatic power in alliance with the government of India. अभी तक भैया देश के खिलाफ वॉर की बात कर ली, लेकिन ऐसी कोई भी एशियाटिक कंट्री, एशियन कंट्रीज जो इंडिया के साथ अलायंस पर है, अगर आप उसके साथ, उसके खिलाफ जो एशियाटिक कंट्री हम हमारे साथ इंडिया के साथ अलायंस में है, अगर आप उसके खिलाफ वॉर करने की या कोशिश करते हैं तो आपको कितनी सज़ा मिल जाएगी? इम्प्रिजनमेंट फॉर अ लाइफ और imprisonment for a seven years and a fine. For example Asian countries में हमारे श्रीलंका के साथ संबंध अच्छे हैं इंडिया के, अगर आप उस कंट्री के साथ के खिलाफ किसी और देश के साथ मिलकर कोई वॉर करने की या कुछ करते हैं तो क्या होगा? तो आपको भैया मिनिमम सात साल तक की सज़ा तो मिलेगी ही मिलेगी and with fine. Whoever wages war against the government of India, government of any Asiatic power in alliance or at peace with the government of India or attempts to war wage such war, करते हैं लेकिन अटेम्प्ट भी अगर आप करते हैं तो भी आपको भाई साहब लाइफ इम्प्रिजनमेंट या सात साल तक की सजा मिलेगी विद फाइन। ये हमारा नॉन बेलेबल ऑफेंस होगा, ट्राइबल होगा कोर्ट ऑफ सेशन से। हाँ जी, ये जो प्रोविजंस में आप क्लासिफिकेशन ऑफ ऑफेंसेस देख रहे हैं, इनमें जो ये triable by court of session है, नॉन कंपाउंडेबल है, कंपाउंडेबल है, इन चीज़ को अपना मार्क कर लीजिएगा क्योंकि they are very much important. यहाँ से इस एरिया से भी हमारा एग्जाम में क्वेश्चन पुट ऑन किया जा सकता है। आज के लिए मैं इस वीडियो को यहीं अंत करती हूँ। इससे नेक्स्ट पार्ट जल्दी आपके चैनल पर अवेलेबल होगा। अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए पेड ग्रुप से रिगार्डिंग जो हरियाणा का है, प्लस कोई भी टेस्ट सीरीज़ या किसी भी संबंध में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन या क्वेरी हो तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप या कॉल करके इनको क्वेरी ले सकते हैं और हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तब तक साथ बनाए रखें, पढ़ते रहें, क्योंकि पढ़ाई एक ऐसा साधन है जो हमें हमारी मंजिल तक पहुंचाएगी। Till then all the best, best of luck guys, thank you.